पिछले सत्र में हमने यह देखा कि एक चर वाले रैखिक समीकरण को कैसे हल कर सकते हैं।
मित्रों, अब इस सत्र में हम इस संकल्पना के परिवेश में एक सामान्य गलती की ओर नजर डालेंगे।
मान लीजिए हमें यह समीकरण दिया गया है और x के मान को खोजने के लिए कहा गया है। जो विकल्प हमें दिए गए हैं वे इस प्रकार है। आपके अनुसार सही उत्तर क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर बी विकल्प है, अर्थात x दो के समान है। अब कुछ लोगों का उत्तर ए विकल्प आया होगा। ऐसा क्यों हुआ? हमसे कहाँ गलती हुई? चलिए पता लगाते हैं। जो समीकरण हमारे पास है वह यह है। क्योंकि आठ इस पद से गुणा किया है तो हम कोष्ठक को खोलकर सरलीकृत करेंगे। लेकिन यहाँ हमें ध्यान देने की आवश्यकता है।
क्योंकि आठ से गुणा करने के दौरान हम केवल चार एक्स को आठ से गुणा करते हैं और तीन को आठ से गुणा करना भूल जाते हैं, इसीलिए हमें गलत उत्तर मिलता है। यदि हम ध्यान दें तो हम यह देखेंगे कि संपूर्ण कोष्ठक जिसमें यह व्यंजन सम्मिलित है उसको आठ से गुणा किया गया है, न कि केवल चार एक्स से। इसलिए चार एक्स के साथ हम ऋणात्मक तीन को भी आठ से गुणा करेंगे।
तो हमारा दूसरा कदम कुछ इस प्रकार दिखेगा। इसीलिए जब एक संख्या को उस कोष्ठक से गुणा करते हैं जो एक से ज्यादा पद से सम्मिलित है, तो हमें यह ध्यानपूर्वक सुनिश्चित करना होता है कि वह संख्या कोष्ठक में मौजूद सभी पदों से गुणा की जाए। अब हम जानते हैं कि इस समीकरण को कैसे हल करते हैं। यदि हम इस समीकरण को हल करते हैं तो हमें x का मान दो के बराबर प्राप्त होगा।
आज के इस सत्र में हमने एक चर वाले रैखिक समीकरण को हल करते समय होने वाली एक सामान्य गलती देखी।